vocabulary का मतलब उन शब्दों का सेट होता है जो किसी विशेष व्यक्ति, समूह या किसी विशिष्ट विषय या डोमेन में जाने और उपयोग किए जाते हैं। यह उन शब्दों, वाक्यांशों और वाक्यों का संग्रह है जो एक भाषा को बनाते हैं। यहाँ एक संक्षिप्त परिभाषा और उदाहरण दिया गया है। vocabulary वह शब्द समूह है जो कोई व्यक्ति किसी विशेष भाषा में जानता और उपयोग करता है। इसमें वे शब्द शामिल हैं जो वे सुनते या पढ़ते समय समझते हैं, साथ ही वे शब्द भी जिनका उपयोग वे बोलने या लिखने के माध्यम से अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, एक छोटे बच्चे के पास अपने तत्काल परिवेश और दैनिक अनुभवों से संबंधित कुछ सौ शब्दों की एक बुनियादी vocabulary हो सकती है। इसके विपरीत एक वयस्क की vocabulary में दसियों हजार शब्द हो सकते हैं, जिसमें उनकी शिक्षा, पेशे, शौक और रुचि के क्षेत्रों से संबंधित अधिक विशिष्ट शब्द शामिल हैं। किसी व्यक्ति की vocabulary की व्यापकता और गहराई प्रभावी संचार, जटिल विचारों की समझ और विचारों और भावनाओं को सटीक रूप से व्यक्त करने की क्षमता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और एक चीज मेरे भाइयों और बहनों, वर्ड मीनिंग जानने से आपका वोकैब अच्छा होगा, पर आप अंग्रेजी नहीं सीख पाओगे, क्योंकि मैंने खुद यह अनुभव किया है। जिस तरीके से मैंने अंग्रेजी सीखा है और आज मैं अच्छी अंग्रेजी बोलता हूं, उस ज्ञान और अनुभव को मैंने एक course के रूप में बनाया है जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। साथ में study materials भी हैं और थर्टी दिनों की मनी बैक गारंटी भी है। अगर आपको पसंद ना आए तो आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा।